Welcome back to my kitchen. आज हम बनाएंगे मूली का लच्छेदार चटपटा सैलड। अगर आप इसे एक बार बना के खा लोगे तो आप इसे बार बार बनाओगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने मूली को धोकर इस तरह से देखिए पील कर लिया है। पील करने के बाद इसको मैं ग्रेटर के साथ ग्रेट कर लूँगी। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। वीडियो को एक लाइक ज़रूर किया कीजिए क्योंकि एक लाइक तो बनता है। इस तरह से मैं सारी मूली को ग्रेट कर लूँगी। आप इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी होता है। देखिए सारी मूली को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके पानी को निचोड़ लेंगे। इस तरह से इसको हम निचोड़ लेंगे। इसके पानी को हमें अच्छी तरह निचोड़ लेना है। तो अगर वीडियो को देखते हुए आप जहाँ तक आ गए हो, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। देखिए मूली से मैंने पानी को अच्छी तरह निकाल लिया है। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इससे हम आटे को लगा लेंगे या फिर हम इसको ऐसे भी पी सकते हैं क्योंकि इस पानी के बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। अब इस ग्रेट की हुई मूली को मैं एक खुले बर्तन में निकाल लूँगी। देखिए मैं इस तरह से इस बाउल में इसको निकाल लूँगी। एक बार इसको देखिए इस तरह से हाथों से मैं उलट पलट दूंगी ताकि ये थोड़ी अलग अलग हो जाए। अब मैं इसमें डालूंगी हल्दी ताकि मूली का जो कलर है वो थोड़ा अच्छा लगे देखने में। स्वाद अनुसार इसमें लाल मिर्च डालूंगी मैं, स्वाद अनुसार नमक। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो आप बारीक बारीक काट कर इसमें हरी मिर्च को भी डाल सकते हो। अब मैं इसे हाथों के साथ अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी। चम्मच के साथ अच्छी तरह मिक्स नहीं होगा इसलिए मैंने हाथों का ही यूज़ किया है। हल्दी, नमक, मिर्च इस तरह से अच्छी तरह मूली के साथ मिक्स हो जाएगा।
देखिए मिक्स कर लिया है मैंने सबको। अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा हुआ टमाटर, लेमन डालूंगी इसमें मैं। टमाटर और लेमन डालने के बाद इसको मैं फिर से दोबारा मिक्स कर दूंगी। जो हमने इसमें लेमन का जूस डाला है वो भी अच्छी तरह मूली के साथ मिक्स हो जाए। तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। देखिए सैलड बन गया है। अब मैं इसको करूँगी सर्व। सर्व करते वक्त मैंने इसे मूली के पत्तों के साथ गार्निश कर दिया है। मूली के पत्तों को मैंने अच्छी तरह धो लिया था और बारीक बारीक काट लिया था। मूली के पत्ते भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं हमारी बॉडी के लिए। तो ये हमारा टेस्टी चटपटा लच्छेदार मूली का सैलड बनके तैयार है। आप भी इसे बनाइए, एंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स रिलेटिव में शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Thanks for watching.